दोस्तों, मेरा नाम है मोहित कुमार और आप देख रहे हैं DigitalMohit. दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं कि Aadhaar Card ki Photocopy कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड ले लेना होगा। जैसा आप देख सकते हैं कि मैंने आधार कार्ड ले लिया है और इसको ऐसे कैसे रखना है, तो पहले आप इसको ऊपर ऐसे कर दीजिए। फिर उसके बाद से आपको अपना आधार कार्ड ऐसे लेने के बाद इसको ऐसे रखना है। ऐसे रखने के बाद आप इसको बंद कर दीजिए। फिर आपको अगर ब्लैक एंड करना है, ब्लैक एंड वाइट करना है तो आप ये ब्लैक वाला बटन प्रेस करेंगे। अगर कलर आउट करना है तो कलर वाला करेंगे। तो आपको मैं पहले ब्लैक वाला करके दिखाता हूँ। तो ब्लैक वाले पे मैंने क्लिक किया है। अभी जैसा आप देखेंगे कि फ़ोटोकॉपी इसकी निकल के आएगी। जैसा आप देख सकते हैं एक तरफ का निकल के आ गया है। फिर आपको इस पेज को इसी तरीके से लगाना है। इस पेज को सिंपली आप इसी तरीके से लगा दीजिएगा। फिर उसके बाद से इसको उठाइएगा। इसको उठाने के बाद आप इसको पलट के और सिंपली ऐसे रख दीजिएगा। इसको रखने के बाद फिर आप ब्लैक एंड वाइट पर क्लिक करेंगे। फिर आप देखिए अभी कैसे निकल के आएगा। अब आप देख सकते हैं आपका आधार कार्ड पूरा प्रिंट हो गया है सही तरीके से। अगर आपको ये आधार कार्ड थोड़ा पास में करना, जैसे ये आप गैप देख देख रहे होंगे, अगर आपको पास में करना है तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इस आधार कार्ड को यहाँ पर उठा के थोड़ा पास में कर लेंगे। ऐसे पास में कर लेंगे तो ये पास में प्रिंट होगा। अब आपको मैं इसी पेज पर कलर आउट वाला करके दिखाता हूँ। तो आपको पहले सिंपली ऐसे ही रखना है और इसको ऐसे कर दीजिए और इसी पेज पर मैं मैं ऐसे नए पेज पर कर देता हूँ। देखिए अब हमें कलर करना है तो यहाँ से मैं कलर वाला बटन प्रेस करूँगा। कलर वाला मैंने बटन प्रेस किया है और आप अभी देखेंगे कि कलर आउट वाली फ़ोटोकॉपी हो जाएगी।
जैसा आप देख रहे होंगे कलर वाला ये देखिए फ़ोटोकॉपी निकल के आया है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको कलर आउट फ़ोटोकॉपी करना है तो आप कलर वाला यूज़ कीजिएगा, अगर ब्लैक एंड वाइट करना है तो आप ब्लैक वाला बटन यूज़ कीजिएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप, आप आसानी से Aadhaar Card ki Photocopy कर पाएंगे। दोस्तों अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे Instagram की आईडी मिल जाएगी, वहाँ पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।